Hello everyone, welcome back to our channel MBA tours. और आज की वीडियो में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग टॉपिक है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो ऑनलाइन और distanceeducation में एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर ऑलरेडी एडमिशन ले चुके हैं, क्योंकि आज मैं आप सबको बताने वाली हूँ ugc का एक बहुत बड़ा फैसला ऑनलाइन एंड distanceeducation को लेके। इस वीडियो में आपके बहुत से डाउट्स क्लियर होने वाले हैं ऑनलाइन एंड distanceeducation से, और आपको पता चलने वाला है कि ऑनलाइन एंड distanceeducation आपके लिए वर्थ इट रहेगी या नहीं। सो, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए एंड अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए and don't forget to press the bell icon for more latest updates. And अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक एंड शेयर भी करें। So let's get started. तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन रहता है कि ऑनलाइन या distanceeducation की डिग्री हमारी रेगुलर डिग्री से इक्विवेलेंट होगी या नहीं। सो, इसका आंसर आपको ugc के नोटिस से पता चल जाएगा, जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसमें लिखा है equivalence of qualification acquired through conventional और open and distance learning and online mode. मतलब आप कन्वेंशनल मोड यानी कि रेगुलर मोड से, ओपन मोड से, distance learning से, ऑनलाइन मोड से, किसी भी मोड से आप एजुकेशन परस्यू करते हैं तो वो सब इक्विवेलेंट होगी, मतलब आपकी डिग्री बिल्कुल इक्विवेलेंट होगी। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको सीधे ugc ने दे दिया आपको नोटिस के साथ, और आपके पास पूरा प्रूफ है कि आपकी डिग्री बिल्कुल वैलिड है और बिल्कुल इक्विवेलेंट है रेगुलर डिग्री से। तो इस नोटिस के साथ आप सभी का डाउट क्लियर होता है जो आप सोचते थे, और अब आप फ्रीली ऑनलाइन या डिस्टेंस मोड से किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हैं। बस आपको ये देखना है ugc अप्रूव हो, उसके अलावा बाकी जो अप्रूवल्स हैं वो भी देखिए, बट ugc का अप्रूवल होना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और आप W W W dot M B A tours dot in में जाके चेक कर सकते हैं, जहां पर मिलती हैं आपको बहुत सी ऑनलाइन यूनिवर्सिटीज़ जिन्हें आप कंपेयर कर सकते हैं, आप अपनी यूनिवर्सिटी को वेरीफाई भी कर सकते हैं। तो आप फ्रीली किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हैं, बस आपको उसके फैक्टर को चेक करना है एंड आपको अपनी यूनिवर्सिटी और उसके कोर्स को भी वेरीफाई करना है। आप ये सब चेक हमारे चैनल पे कर सकते हैं। तो अब आप बिना किसी डाउट के ऑनलाइन या distanceeducation कर सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please like and share the video. Thank you for watching.